Hello student, myself Kuldeep Rathore, team CLC Sikar mathematics. Okay, अपन करेंगे टेंथ क्लास के TECNO ZONE - III और फोर्थ के मैथ सेक्शन का सॉल्यूशन। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से शुरू करेंगे। फर्स्ट नंबर है इसमें question number, the sum of a natural number and its square equal the product of first three prime number. देखो कोई भी एक नेचुरल नंबर ले लेते हैं अपन, मान लेते हैं कि एन कोई नेचुरल नंबर है अपने पास में। इसने बोला कि sum of natural number and its square, sum of, इन दोनों का सम करना है किसका, नेचुरल नंबर और उसके स्क्वायर का। किसके इक्वल आएंगे, फर्स्ट थ्री प्राइम नंबर के प्रोडक्ट के इक्वल। तो फर्स्ट थ्री प्राइम नंबर कौन सा होता है, फर्स्ट तो टू होता है, सेकंड होता है थ्री और थर्ड होता है फाइव। तो ये कितना हो गया, फिफ्टीन इंटू टू थर्टी, यानी n square plus n minus thirty is equals to zero. तो इसके फैक्टर कर लेते हैं, n square six n minus five n minus thirty is equals to zero. यहाँ से तो एन एन प्लस सिक्स हो गया और माइनस फाइव करोगे यहाँ से कॉमन तो एन प्लस सिक्स। एन की दो वैल्यू आ जाएगी, एक तो एन प्लस सिक्स से आएगी और दूसरी एन माइनस फाइव से आएगी। तो क्या क्या वैल्यू आएगी, एन की वैल्यू फाइव और माइनस का सिक्स। इसने बोला n is a natural number, तो माइनस सिक्स तो कभी नेचुरल होगा नहीं, तो फाइव क्या है, नेचुरल नंबर, तो एन का वैल्यू क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन में जो गिवन है क्या, फाइव। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आ जाते हैं। सेकंड नंबर में एक common factor of this and this. देखो ये दोनों क्या है, थर्टीन और इलेवन की कुछ पावर, इसमें भी थर्टीन और इलेवन की कुछ पावर, कुछ क्या है ये देखो सेवन और ये फाइव, दोनों की दोनों कैसी है, ऑड नंबर। अपने को पता है कि ए की पावर एन प्लस बी की पावर एन गिवन हो और एन कैसा हो, odd. If n is odd then x plus sorry a plus b is always a factor of this. तो ए प्लस बी यहां से निकालोगे यानी थर्टीन प्लस इलेवन और यहां से भी थर्टीन प्लस इलेवन, थर्टीन प्लस इलेवन कितना हो गया, ट्वेंटी फोर। तो ट्वेंटी फोर क्या होगा, इन दोनों का एक कॉमन फैक्टर हंड्रेड परसेंट होगा। तो पहले ऑप्शन में ट्वेंटी फोर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें question number three, a number when divided by three leaves a remainder a. अपन मान लेते हैं कोई नंबर है एन, इसको डिवाइड कर रहे हैं किससे, थ्री से, तो डिवाइजर तो हो गया थ्री और क्वोशेंट मान लेते तो कुछ भी आ रहा है, पी क्वोशेंट मान लिया, और रिमाइंडर कितना बचा है, आर। तो डिवाइडेंड किसके इक्वल होता है, quotient into divisor plus remainder. अब ये बोल रहा है कि इस क्वोशेंट को, ये जो क्वोशेंट है इसको अगर टू से डिवाइड किया तो पी किसके इक्वल आ रहा है, टू, और कोई एक अनदर क्वोशेंट आ जाएगा, मान लेते हैं क्यू, और फिर से रिमाइंडर कितना आ रहा है, वन। Then एन, तो एन का वैल्यू निकाल लेते, फिर पूछा कि एन को सिक्स से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, तो पहले तो पी को रिप्लेस कर देते हैं अपन, n equals to three into two q plus one plus का वन, ये कितना हो गया six q plus three plus one यानी फोर। अब एन को अपन किससे डिवाइड कर रहे हैं, सिक्स, यानी डिवाइजर तो कितना हो गया सिक्स, क्वोशेंट कितना आएगा क्यू, और रिमाइंडर कितना आ जाएगा फोर। तो कौन सा ऑप्शन सही है अपना, Question option number second correct हो जाएगा इसका। इसमें आ जाते हैं question number four. Rational number has non terminating repeating decimal if prime factors of its denominator are not of the form. देखो अपन ने एक थ्योरम पढ़ी होगी, उसमें ये होता है कि एक कोई भी नंबर है p बाई क्यू, अगर ये कैसा हो non terminating, sorry non terminating, तो नॉन टर्मिनेटिंग के लिए क्या होगा कि इसके डिनोमिनेटर में क्या नहीं आना चाहिए, टेन नहीं बनना चाहिए किसी भी तरीके से, या तो मल्टीप्लाई करने डिवाइड करने से किसी भी तरीके से, जैसे टू आ गया तो फाइव से मल्टीप्लाई करके अपन ने टेन बना लिए, वो नहीं बनना चाहिए। यानी किस फॉर्म में नहीं होना चाहिए ये, Q is not in the form of form of two power m into five power n, इस फॉर्म में नहीं होना चाहिए कभी भी। तो two power m five power m ये वाली फॉर्म नहीं होनी चाहिए। तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। चलो evaluate a minus b whole square, ये सब तो अपने को ये वाली क्वांटिटी का सम निकालना है। देखो इसमें क्या कर सकते हैं अपन, एलसीएम ले सकते हैं तीनों का। तो एलसीएम क्या आएगा अपने पास में, a minus b, b minus c और सी माइनस ए। ये एलसीएम लिए, इससे डिवाइड करेंगे तो ये c minus a b minus c cancel हो जाएगा, ए माइनस बी बचेगा, ऊपर ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो मल्टीप्लाई करने से क्या हो गया, ये इसका क्यूब हो गया। वैसे ही दूसरे में हो जाएगा क्या, बी माइनस सी का क्यूब और सी माइनस ए का क्यूब। देखो जब भी तीन क्वांटिटी क्यूब में सम सम हो रहा हो उनका, तो क्या करते हैं अपन, पहले इनको चेक करते हैं क्या a minus b, b minus c और सी माइनस ए का सम क्या था, कैसा आ रहा है। इन तीनों को ऐड करेंगे तो क्या आ रहा है, a minus b plus b minus c plus c minus a, तो सम कितना आ रहा है, जीरो। जब ये जीरो हो तो a cube plus b cube plus c cube क्या हो जाता है, थ्री ए बी सी के, यानी ये किसके इक्वल हो जाएगा, थ्री टाइम इन तीनों के प्रोडक्ट के, three into a minus b, b minus c और सी माइनस ए अपॉन में a minus b, b minus c और सी माइनस ए, कैंसिल हो गया, कितना आ गया, थ्री। तो थ्री कौन से ऑप्शन में सही है अपने, फोर्थ नंबर। अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है अपना sixth number, if x plus one is a factor. देखो इस पॉलिनो इस इक्वेशन का x प्लस वन क्या है, फैक्टर है, यानी माइनस वन पुट करेंगे तो वो सेटिस्फाई करना चाहिए, तो माइनस वन पुट करो, a माइनस वन की power four plus b minus one का cube plus c minus one square plus d minus one और plus e is equals to zero. देखो माइनस वन की पावर फोर मतलब वन, तो ए हो गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस बी प्लस का सी माइनस का डी और प्लस का ई इक्वल्स टू जीरो। ये नेगेटिव ये नेगेटिव उधर शिफ्ट कर देंगे तो पॉजिटिव, यानी a plus c plus e equals to क्या आ जाएगा, बी प्लस डी। तो ये कौन से ऑप्शन में, फर्स्ट ऑप्शन में मिल जाएगा अपने को। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
Question number seventh, x minus one, x plus one, x plus two are factors of this polynomial. What is the value of p? तो वन पुट करेंगे तो कितना आएगा, one plus p minus three plus three minus p, three p minus five plus two p minus nine plus का सिक्स। ये चेक करो जरा, वन और ये minus minus plus five, one और फाइव मिलके सिक्स और ये सिक्स, वन माइनस थ्री तो माइनस टू और प्लस का five, minus two plus five कितना हो जाएगा, प्लस का थ्री, और थ्री और सिक्स मिलके नाइन और ये माइनस का नाइन, मतलब कांस्टेंट तो कुछ नहीं आएगा। पी और टू मिल, पी मिलके थ्री पी और माइनस का थ्री पी, यानी ये तो सेटिस्फाई कर रहा है, तो इससे तो अपने को कुछ नहीं मिलेगा, तो zero equals to zero. Minus one put करेंगे तो क्या आएगा, माइनस वन की पावर फोर यानी वन, फिर माइनस वन यहाँ पुट करोगे तो नेगेटिव हो जाएगा पी माइनस थ्री, और यहाँ पे माइनस और ये प्लस वन होगा तो ये माइनस रह जाएगा, थ्री पी माइनस फाइव, और यहाँ पे माइनस वन पुट करोगे तो ये खुद नेगेटिव हो जाएगा, तो two p minus nine plus six, और ये फैक्टर है यानी कि रिमाइंडर जीरो आना चाहिए, तो ये लो रिमाइंडर जीरो कर दिया अपन ने। अब देखो वन और माइनस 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 प्लस तो थ्री और वन फोर, और ये फाइव मिलके नाइन, और ये नाइन और नाइन एटीन, एटीन और सिक्स ट्वेंटी फोर, तो प्लस का तो ट्वेंटी फोर हो गया, minus p minus three p minus two p, तो माइनस का सिक्स पी, तो यहाँ से पी का वैल्यू कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर बाई सिक्स यानी फोर। फोर कौन से ऑप्शन में, फोर्थ ऑप्शन में, तो सेवंथ नंबर का ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ नंबर। नेक्स्ट है अपने पास में twenty, sorry question number eight, what are the respective value of the quotient and remainder when x power 2002 is divided by। तो 2002 माइनस 2001 डिवाइड कर रहे हैं किससे, x की पावर 91 से। देखो इसमें तो डिवाइड हो जाएगा बट ये रिमाइंडर बच जाएगा, तो रिमाइंडर तो कितना आएगा अपने पास में, माइनस का 2001। अब क्वोशेंट फाइंड आउट करना है, तो इसमें डिवाइड करोगे तो ये क्या हो जाएगा, x की पावर 2001 में से 91 पावर कम हो जाएगी, सॉरी 2 में से, तो ये कितना आ जाएगा x की पावर वन जीरो, सॉरी जीरो क्या वन और नाइन और वन, वन नाइन वन वन, तो 91 और 21 को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आ जाएगा 1911। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा अपने पास में, थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ में आ जाते हैं अपन। If alpha beta gamma are the three zeros of the polynomial, देखो तीन रूट्स है या जीरो है इस पॉलिनोमियल के, तो अपन पहले निकाल लेते हैं अल्फा प्लस बीटा, ये सब निकाल लेंगे। Alpha plus beta plus gamma, ये क्या होता है, कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर, यहाँ पे कितना है जीरो, ये तो आसान हो गया। और फिर क्या करना है अपने को, what is the value of alpha cube plus beta cube plus gamma cube, इसका वैल्यू निकाल। जब alpha cube plus beta cube, alpha beta gamma का सम जीरो हो तो alpha cube beta cube gamma cube क्या आ जाएगा अपने पास में, Three alpha beta, three alpha beta gamma, यानी ये क्या है प्रोडक्ट, तो ये किसके इक्वल है थ्री। प्रोडक्ट क्या होता है कॉफिशिएंट ऑफ कांस्टेंट और ये by coefficient of x cube, यानी माइनस का फोर्टीन अपॉन में वन और एक नेगेटिव पहले से आता है इसके पहले, तो ये कितना आ जाएगा फोर्टीन इंटू थ्री, कितना आ जाएगा fifty, sorry forty two, forty two कौन से में, थर्ड ऑप्शन में। तो क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है अपना tenth number, the graphs of these two lines, these four lines, अपने को चेक करना है इनके इंटरसेक्शन पॉइंट। तो पहले तो ग्राफ ही बना लेते हैं, लीनियर इक्वेशन है, सिंपल से ग्राफ होंगे, बना के देख लो। पहले तो उसका ग्राफ बनाते हैं, किसका, two x plus three y minus six, two x plus three y. देखो इसमें से अगर मैं एक्स को जीरो पुट कर दूं तो वाई कितना आएगा टू, ये जीरो हो गया तो थ्री से डिवाइड करते ही टू आ गया, तो वाई जीरो यानी एक्स जीरो कॉमा टू आएगा। ये वाला पॉइंट क्या है अपने पास में जीरो कॉमा टू। फिर क्या है थ्री वाई और एक बार एक्स वाई जीरो पुट कर देंगे तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा थ्री, तो थ्री कॉमा जीरो, एक पॉइंट ये आ रहा है। ये लाइन बन गई अपने पास में कौन सी, two x plus three y minus का six is equals to zero. एक लाइन है four x minus three y minus six, यानी फोर एक्स, एक्स का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो वाई का वैल्यू माइनस टू, यानी एक नीचे पॉइंट आएगा, कौन सा पॉइंट आएगा जीरो कॉमा माइनस टू, और एक्स का वाई का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो एक्स का वैल्यू कितना आ जाएगा थ्री बाई टू, यानी इसके बीच में कोई ना कोई पॉइंट आएगा three by two comma zero. तो ये वाला, ये वाली कौन सी इक्वेशन अपने पास में four x minus three y minus six is equals to zero. अब अपने को ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट चाहिए ना, एक जगह तो ये इंटरसेक्ट करेगी करेगी, तो ये वाला इंटरसेक्शन पॉइंट चेक करो कितना आ रहा है। इन दोनों से सॉल्व करना है, इन दोनों को, इसको और इसको, ये दोनों ऐड होते ही कितना बन गया three y three y cancel हो गया, एक प्लस का एक माइनस का, तो ये टू एक्स और फोर एक्स मिलके कितना हो गया सिक्स एक्स, और minus six minus six minus twelve, यानी एक्स का वैल्यू कितना आ गया टू, एक्स का वैल्यू आ गया टू और वाई का वैल्यू कितना आएगा, एक्स का वैल्यू टू यहाँ पे पुट करोगे तो फोर और ये कितना हो गया माइनस सिक्स, तो माइनस टू यानी वाई का वैल्यू आ गया टू बाई थ्री। तो ये पॉइंट क्या आ गया अपने पास में two comma two by three, यानी ये वाला पॉइंट क्या है टू और ये वाली लाइन क्या है थ्री, टू बाई थ्री। अब एक दो लाइन और x equal to two, x equal to two ये वाली लाइन हो गई और y equal to two by three ये वाली लाइन। तो ये चारों लाइन एक ही जगह पे कट कर रही है, कौन से पॉइंट पे two comma two by three, then intersect on one point, एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया, सेकंड ऑप्शन सही हो गया।
क्वेश्चन नंबर 11 पे आ जाते हैं अपन। Let b be a positive number such that the system has an infinite number of solution. By rounding off, rounding to the nearest hundred, the value of b equals to. देखो अपने को फाइंड आउट करना है कि इसके इनफाइनाइट सॉल्यूशन हो। इनफाइनाइट सॉल्यूशन जब दोनों लाइन कैसे हो जाए, कोइंसिडेंट, तो अपन पहले क्या करते हैं, A one upon A two equal to B one upon B two is equals to C one upon C two. ये वाली कंडीशन होती है कोइंसिडेंट लाइन इसकी, तो इसमें वैल्यू पुट कर दो ए अपॉन फाइव, फिर थ्री अपॉन ए और फिर वन अपॉन बी। यहाँ से ए का वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं, ए का वैल्यू कितना आएगा, A square equal to fifty, यानी ए का वैल्यू कितना आ गया, रूट फिफ्टीन। अब इन दोनों को लेंगे तो बी का वैल्यू कितना आ जाएगा, ए बाई थ्री, ए का वैल्यू रूट फिफ्टीन अपॉन में थ्री, यानी root five by three B का वैल्यू। तो बी इज इक्वल्स टू कितना आ गया, रूट के अंदर थ्री से डिवाइड करेंगे तो वन पॉइंट सिक्स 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 ऐसे चलता जाएगा। अब देखो ये तो रूट के अंदर है, इसका रूट लोगे तो कुछ ना कुछ कम ही आएगा ना इससे, तो ये, ये तो ऑप्शन हो नहीं सकता, और वन से छोटा हो नहीं सकता क्योंकि वन का रूट भी तो वन ही होता है, तो वन से तो बड़ा आना है, और ये ज्यादा कभी हो नहीं सकता, तो ये वाला भी कैंसिल, ये वाला भी कैंसिल और ये वाला भी कैंसिल। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, वन पॉइंट टू नाइन। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, इलेवंथ का करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं अपन, denominator of a rational number is four less than a numerator. एक रैशनल नंबर है तो रैशनल नंबर अपन अज्यूम कर लेते हैं, क्या है, x upon y. Denominator of rational number is four less than its numerator. Denominator इससे चार कम है, यानी y कितना हो गया, x में से फोर को माइनस करते आ जाएगा, इससे चार कम है तो इससे कम। If eleven is added to numerator, eleven किस में ऐड कर रहे हैं अपन, न्यूमरेटर में, तो ये लो ऐड कर दिया। And one is subtracted from denominator, one denominator में से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं, ये लो y माइनस वन, ये किसके इक्वल हो जाएगी, seven by three. Cross multiply करेंगे तो three x plus thirty three is equals to seven y minus seven. इधर लेके आएंगे, फोर वाई का वैल्यू कितना हो गया, forty, sorry y four y नहीं, three x plus forty equal to seven y. दो इक्वेशन आ गई, एक तो ये और दूसरी ये। इन दोनों से अपन क्या निकाल लेंगे, एक्स और वाई का वैल्यू निकाल लेंगे। वाई का वैल्यू इसमें पुट करो, three x plus forty, seven से मल्टीप्लाई करना है किसको, एक्स माइनस फोर, जो कि क्या है, वाई की वैल्यू है। Three x plus forty is equals to seven x minus twenty eight, twenty eight को इधर लेके आएंगे तो sixty eight is equals to four x, यानी एक्स का वैल्यू कितना हो गया, टू सॉरी वन, वन और सेवन, सेवन फोर सेवन से ट्वेंटी एट, तो x का वैल्यू तो आ गया सेवनटीन और y का वैल्यू इससे फोर कम है, यानी कौन सा ऑप्शन सही हो गया, fourth. The sum of the present ages of father and its his son is sixty year. तो प्रेजेंट एज फादर की f मान लेते हैं अपन, कंफ्यूजन ही ना हो, और सन की s, इन दोनों का सम कितना है sixty. Six year ago, six year पहले फादर की एज तो होगी एफ माइनस सिक्स और सन की एज क्या है एस माइनस फाइव। तो ये बोल रहे हैं father's age was five times the age of son, तो फाइव टाइम किसकी होगी, सन की एज की, तो सन ये होगी सिक्स ईयर अगो। तो यहाँ से पता चल गया अपने को F is equals to five S minus ये कितना हो गया थर्टी, और थर्टी में सिक्स जाके ऐड होगा तो कितना हो जाएगा माइनस का ट्वेंटी फोर। एफ का वैल्यू ये भी है, एफ का वैल्यू ये भी है, तो इसका वैल्यू वहां पे पुट कर देंगे अपन, कितना आ जाएगा five S plus S minus twenty four is equals to sixty. ये सिक्सटी उधर जाएगा तो एट्टी फोर, इधर की इधर हो गया six S equal to eighty four. Six से डिवाइड कर दो तो कितना आ जाएगा वन, और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर। तो सन की एज तो कितनी हो गई fourteen year. After six years son will, son's age will be, six year बाद में पूछिए तो S plus sixteen, six year add कर दो तो फोर्टीन प्लस सिक्स यानी ट्वेंटी ईयर्स। छह साल बाद में बच्चे की एज कितनी होगी twenty years. How many positive integral solution are there of equation three x plus four y. इस इक्वेशन के अपने को पॉजिटिव इंटीग्रल, पहली चीज तो अपन देख लेते हैं ये इक्वेशन बनेगी कहाँ पे। x का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो y का वैल्यू कितना आएगा सिक्सटी थ्री बाई फोर, ये हो गया zero comma sixty three by four. और y का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो x का वैल्यू कितना आएगा ट्वेंटी वन, ये हो गया ट्वेंटी वन कॉमा जीरो। तो कुछ ऐसी इक्वेशन बनेगी। देखो इधर इस लाइन के इधर जो भी पॉइंट होगा उसमें x का कोऑर्डिनेट नेगेटिव होगा और इस साइड में होगा तो वहां पे y का कोऑर्डिनेट, यानी वो बोले पॉइंट तो इधर आएंगे नहीं, तो जो भी आएंगे वो इनके बीच में आएंगे। अप्रोक्सीमेट सिक्सटी थ्री अपॉन फाइव की फोर की वैल्यू कितनी होगी अपने पास में वन और ट्वेंटी थ्री, सिक्स फोर से twenty four, thirteen point something होगी, यानी थर्टीन वाला पॉइंट कहाँ पे होगा, यहाँ कहीं पे होगा। ये वाला पॉइंट क्या है थर्टीन, तो उसके नीचे ट्वेल्व इलेवन ऐसे करके आएंगे, यहाँ पे वन। तो वन से थर्टीन में y का वैल्यू रखो और x का वैल्यू अगर इंटीजर आ रहा है वो तो ठीक है, अदरवाइज सारे गलत। तो x का वैल्यू पहली चीज तो यहाँ से निकाल लेते हैं अपन। तो थ्री एक्स कितना हो गया सिक्सटी थ्री माइनस फोर वाई, X equals to three से डिवाइड करेंगे twenty one minus four by three into y. अब देखो अगर y अपने पास में थ्री का मल्टीपल हो तो ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, फिर बाद में इंटीजर में इसमें से माइनस करेंगे तो इंटीजर ही आना है। तो y का वैल्यू थ्री का मल्टीपल कौन कौन सा होगा, एक तो ट्वेल्व होगा, फिर इसके नीचे नाइन आएगा, फिर इसके नीचे सिक्स आएगा, फिर क्या आएगा थ्री। तो चार ऐसे पॉइंट आ जाएंगे जहां पे y का वैल्यू है थ्री का मल्टीपल, थ्री का मल्टीपल होगा थ्री कैंसिल कर देगा, बाकी सब में ये फ्रैक्शन बनेगा, ट्वेंटी वन में से फ्रैक्शन माइनस करेंगे तो ये फ्रैक्शन ही आएगा, अपने पास में इंटीजर नहीं आएगा। तो इंटीजर अपने को पॉजिटिव इंटीजर चाहिए तो कितने पॉइंट होंगे, वाले फोर पॉइंट आ जाएंगे। कौन कौन से जिनका कोऑर्डिनेट ट्वेल्व हो, नाइन, सिक्स और three y coordinate. Okay, question number fifteen पे चलते हैं उसके बाद। The roots of the equation be two consecutive integers, दो कोई भी कॉन्जुगेटिव इंटीजर ले लेते हैं अपन, मान लेते हैं एक इंटीजर तो x, सॉरी k, x तो अपने पास में है ऑलरेडी वेरिएबल, k और k plus one. तो दो चीज पता होती है अपने को, एक तो सम ऑफ रूट्स और एक product of root. Sum of roots क्या आएगा, इन दोनों का सम करेंगे, k, k plus one किसके इक्वल आ जाएगा, b के इक्वल, क्यों, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और नीचे वन आना है तो b का वैल्यू, यहां से k का वैल्यू कितना आ गया, b minus one upon two. और एक क्या है प्रोडक्ट ऑफ रूट, वो क्या है k into k plus one, वो किसके इक्वल है, c के इक्वल। k का वैल्यू क्या है, b minus one upon में टू और यहाँ पे b minus one upon में two plus one equal to c। ये करोगे तो ये कितना हो जाएगा, b plus one और ये b minus one, यानी b minus one upon two into b plus one upon two is equals to c। Two और टू मिलके फोर, तो फोर सी यानी b square minus one, ये b square minus one हो जाएगा, a minus b a plus b type है ये, तो ये कितना हो गया फोर सी। इधर फोर सी ले आएंगे तो b square minus four c का वैल्यू कितना आ जाएगा वन। अपने को इसी का वैल्यू पूछा है, कितना आ जाएगा वन। ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं, have a common root, which of the following is are true. इनका कॉमन रूट है, सीधे सीधे अपन को पता है कि एक कॉमन रूट होता है तो इक्वेशन को माइनस करके coefficient of x square cancel कर देते हैं और बाकी निकाल लेते हैं। तो इसमें से इसको माइनस कर देते हैं, x square plus p x plus q minus x square plus q x plus p is equals to zero. X square x square cancel, यहाँ पे पी एक्स यहाँ पे क्यू एक्स, तो पी माइनस क्यू बनेगा इंटू एक्स और क्या बन गया q minus p is equals to zero. इधर जाएगा तो p minus Q बनेगा, तो x का वैल्यू क्या हो गया p minus Q upon में p minus Q, यानी कि वन। अगर p और q not equal हो, अगर p और q equal होंगे तो ये क्या बन जाएगा x square plus p x plus p, तो उसके सॉल्यूशन आएंगे नहीं। तो अब देखो क्या करना है अपने को, x वन है, x का वैल्यू वन है तो रूट है इसका, तो वन पुट कर दो इसमें। वन पुट करोगे तो एक्स स्क्वायर यानी वन का square one, p into x यानी वन, तो p और plus q is equal to zero. तो कौन सा रिलेशन सही आ रहा है, सेकंड ऑप्शन वाला। सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा अपना इसमें करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number seventeen, find the quadratic equation whose roots are reciprocal of the roots of the equation. देखो ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ इक्वेशन का क्वेश्चन है, इसमें बोला है कि एक इक्वेशन है, इसके रूट्स क्या है, अल्फा और बीटा। अपन three alpha square, alpha root है तो सेटिस्फाई करेगा, ट्वेंटी अल्फा प्लस सेवनटीन। अब एक इक्वेशन निकालनी है जिसका रूट्स क्या हो, वन बाई अल्फा, तो वन बाई अल्फा को अपन एक्स अज्यूम कर लेते हैं, यहाँ से अल्फा की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन बाई एक्स। ये अल्फा की वैल्यू इसको सेटिस्फाई करनी चाहिए क्योंकि अल्फा की वैल्यू है, तो इसमें पुट कर दो। तो three by x square minus twenty by x plus seventeen is equals to zero. दो एक्स स्क्वायर है नीचे, तो एक्स स्क्वायर से पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये नॉर्मल इक्वेशन बन जाएगी। तो three minus twenty x plus seventeen x square is equals to zero, ऐसा कुछ ऑप्शन है। माइनस ट्वेंटी, तो माइनस ट्वेंटी फर्स्ट और थर्ड में प्लस का थ्री चाहिए, तो ये फर्स्ट ऑप्शन ही क्या हो गया, करेक्ट हो गया। अब नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन पे। X equal to one is a common root of equation, इनका दोनों का कॉमन रूट है, कॉमन रूट है इसका मतलब ये सेटिस्फाई करना चाहिए दोनों को। तो इसमें पहले तो इसमें पुट कर देते हैं, वन पुट करोगे तो ये ए, ये ए, ये थ्री, तो two a plus three is equals to plus three is equals to zero, यानी ए का वैल्यू कितना आ गया माइनस थ्री अपॉन टू, और इसमें वन पुट करेंगे तो बी का वैल्यू कितना आ जाएगा माइनस का टू। इन दोनों का प्रोडक्ट पूछा है शायद अपने को, हाँ ए बी का वैल्यू पूछा है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus three by two into minus two, minus minus plus two से टू कैंसिल, तो कितना आ जाएगा थ्री आ जाएगा। तो थ्री मतलब कौन सा ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट। Nineteen, the sum of two number is twenty seven and product is one eighty two, the numbers are, दो संख्या, दो नंबर है, पहली चीज तो ए प्लस बी, इनका सम पूछा है कितना ट्वेंटी सेवन बताया और प्रोडक्ट पूछा है बताया A B equal to one eighty two. चलो यहाँ से बी का वैल्यू निकाल लेते हैं ए की फॉर्म में, तो ये आ गया twenty seven minus B sorry A is equals to one eighty two, तो माइनस का twenty seven a minus a square और is equals to one eighty two, यानी a square minus twenty seven a और माइनस प्लस का वन एट्टी टू। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को अपने को सॉल्व करना है, तो वो सॉल्व करने के लिए अपने को इसके फैक्टर चाहिए, फैक्टर कर लेते हैं अपन इसके फैक्टर नाइनटीन, वन एट्टी टू को स्प्लिट करना पड़ेगा जिनका सम कितना हो वन एट्टी टू, वो कितना आना चाहिए देखो, देखिए ट्वेंटी सेवन और अपने को वन एट्टी टू चाहिए। एक मिनट में करता हूँ, थर्टीन और फोर्टीन, थर्टीन और फोर्टीन ट्वेंटी सेवन है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टीन फोर्टीन को मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ गया टू फोर वन एट्टी टू। तो थर्टीन और फोर्टीन दो फैक्टर हो गए, मतलब ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी थर्टीन या फिर फोर्टीन। ए की वैल्यू थर्टीन होगी तो बी की वैल्यू फोर्टीन आ जाएगी, और ए की वैल्यू फोर्टीन होगी तो दोनों नंबर क्या है थर्टीन या फोर्टीन। तो सेकंड ऑप्शन क्या हो गया, करेक्ट हो गया। नेक्स्ट चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी पे। Find the sum of all natural number not exceeding thousand which are divisible by four but not by eight. तो फोर से डिवाइड होने वाले नंबर कौन से हैं, फोर, एट, ट्वेल्व, ऐसे करके कहां तक जाएंगे, थाउजेंड तक। Not exceeding बोला यानी कि थाउजेंड तो इंक्लूड है। अब देखो ये फोर से एट तक कितने नंबर है, एपी बन रहे हैं, इसके नंबर ऑफ टर्म्स निकालने अपने को। तो लास्ट टर्म माइनस क्या होता है, हंड्रेड, थाउजेंड माइनस फोर अपॉन में कॉमन डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस कितना है फोर और प्लस का वन। ये तो क्या हो गया, ये टोटल टर्म हो गई, ये कितने आ गए nine nine six, nine nine six upon four plus का वन, यानी टू सिक्स और नाइन, यानी टू सेवेंटी टर्म्स आ गए, टू सेवेंटी टर्म्स। तो इनका सम निकाल लेंगे। फिर ऐसे ही एट वाला, एट वाले माइनस करने पड़ेंगे, एट, सिक्सटीन और ट्वेंटी फोर, और थाउजेंड में भी जाता है ना थाउजेंड। ये वाले टर्म कितना आ जाएंगे वैसे निकाल लेंगे, थाउजेंड माइनस एट अपॉन में एट प्लस का वन, तो ये कितना आ जाएगा नाइन नाइन टू अपॉन में eight plus one, nine nine two हो गया वन टू सिक्सटीन, एट फोर जा थर्टी टू प्लस वन, यानी वन ट्वेंटी फाइव टर्म्स ये आ गए। तो पहले तो इन सबको ऐड करो एपी के फॉर्मूले से और फिर इनको भी ऐड करो, दोनों को माइनस कर देंगे तो अपना आंसर आ जाएगा। इनको ऐड करेंगे तो कितना आएगा एन बाई टू, यानी टू सेवेंटी बाई टू और A plus L, A plus L means four plus thousand, और इनका सम कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव अपॉन में टू और ए प्लस एल यानी एट प्लस थाउजेंड। अब इसको सिंप्लीफाई करोगे इस, इन दोनों को और सब्ट्रैक्ट करते अपना आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर इसमें करेक्ट हो जाएगा अपना फर्स्ट वाला करेक्ट, six two five double zero.
Question number 21, the sum of n terms of an AP is then 164। देखो ये तो गिवन अपने को S N three N square plus five N. अब एस एन गिवन है तो अपन क्या निकाल लेते हैं, टी एन यानी एन एथ टर्म निकाल लेंगे, वो कैसे आएगा, T N equals to S N minus S N minus one. वो कैसे आएगा, थ्री एन स्क्वायर और एस एन माइनस वन, तो इसमें एन माइनस वन आएगा, एन माइनस वन का स्क्वायर, ये तो थ्री के साथ वाली टर्म आएगी। फिर फाइव के साथ में आएगा, पहले एस एन में तो आएगा एन और एस एन माइनस वन में क्या आएगा, एन माइनस वन। देखो ये तो हो गया S N three N square और फाइव एन, और S minus S N minus one निकालना है तो वो क्या होगा, three N minus one square और फाइव एन माइनस वन। तो मैंने एक स्टेप को मर्ज कर दिया इसमें, तो ये A square minus B square लगाओगे तो एक बार तो आ जाएगा वन, ए माइनस बी करोगे एक बार आ जाएगा, प्लस करोगे तो एन एन माइनस वन यानी टू एन माइनस वन, और यहाँ से क्या आ जाएगा ये वन, एन में से एन माइनस वन माइनस करोगे तो फाइव, तो ये आ गया six N minus three plus five यानी कि प्लस का टू, टी एन क्या आ जाएगा सिक्स एन प्लस टू। अब पूछा है कि वन सिक्सटी फोर कौन सा टर्म होगा, तो सिक्स एन प्लस टू को किसके इक्वल कर देते हैं अपन, वन सिक्सटी फोर, यानी सिक्स एन कितना आ जाएगा वन सिक्सटी टू, एन का वैल्यू कितना आ जाएगा वन सिक्सटी टू अपॉन में सिक्स टू सेवन, तो एन का वैल्यू कितना आ गया ट्वेंटी सेवन, यानी कौन सा टर्म है one sixty four, twenty seventh term होगा इसमें। नेक्स्ट चलते हैं इसमें, next question twenty two, the next term of the AP. ये एक एपी बता रहा है अपन को, दिखते ही वैसे भी पता चल रहा है रूट सेवन है, और ट्वेंटी एट क्या होता है फोर इंटू रूट सेवन यानी root of four into seven, और ये क्या है सिक्सटी थ्री नाइन इंटू सेवन, यानी ये तो हो गया रूट सेवन, फोर बाहर आएगा तो टू रूट सेवन, और ये कितना है थ्री रूट सेवन, यानी कॉमन डिफरेंस कितना आ गया रूट सेवन। तो अगला टर्म क्या होगा four root seven, four root seven, इन्होंने फोर रूट सेवन तो गिवन नहीं, बट सेवन को अपन अंदर लेके जाएंगे तो वो कितना हो गया सिक्सटीन, सॉरी फोर को अंदर लेके जाएंगे तो ये कितना आ जाएगा सिक्स सेवन जो फोर्टी टू और सेवन और फोर इलेवन, यानी वन वन टू। कौन सा ऑप्शन सही हो गया फोर्थ नंबर। ट्वेंटी टू के बाद में twenty three, how many three digit number are divisible by six. Three digit के नंबर चाहिए अपने को, डिविजिबल किससे चाहिए सिक्स से। देखो पहला नंबर तो आएगा इसमें वन जीरो टू, क्यों देखो ये इवन नंबर है यानी टू से डिवाइड है, और सम कितना हो रहा है थ्री हो रहा है डिजिट्स का, यानी थ्री से भी टू से और थ्री से यानी सिक्स से डिवाइड होगी। और थ्री डिजिट का नंबर लास्ट में जाके एक आता है नाइन नाइन सिक्स, ये टू से भी डिवाइड है और थ्री से भी डिवाइड है यानी सिक्स से डिवाइड है। इसके बाद में जो आएगा नंबर वो फोर डिजिट का हो जाएगा। तो ये नंबर निकालने अपने को कितने नंबर होंगे, पक्का ये क्या बनेगी एपी बनेगी, क्योंकि इसके बाद में आएगा वन जीरो एट, ऐसे चलते जाएंगे। कॉमन डिफरेंस कितना आ जाएगा सिक्स का, तो ये नंबर ऑफ टर्म्स निकालने का फॉर्मूला लगा देते हैं, nine nine six minus first term upon में कॉमन डिफरेंस प्लस का वन।
कितना आएगा? Nine nine six minus one zero two, यानी फोर नाइन और एट अपॉन में सिक्स प्लस का वन, तो कितना हो गया ये? सिक्स वन जो सिक्स, बचेंगे टू ट्वेंटी नाइन, सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर और सिक्स नाइन जो फिफ्टी फोर प्लस वन, यानी कितने टर्म हो गए? वन फिफ्टी। वन फिफ्टी कौन सा ऑप्शन में? सेकंड। तो ट्वेंटी वन फिफ्टी नंबर ऐसे ऐसे हो गए जो सिक्स से डिवाइड हो। Twenty four, what is the least possible sum of arithmetic progression. देखो इस प्रोग्रेशन का लीस्ट पॉसिबल, देखो इसमें छोटे छोटे टर्म है, देखो अभी लिख देते हैं, सारे लिख, माइनस नाइनटीन माइनस फिफ्टीन, डिफरेंस कितने का है? फोर कम हो रहा है, यहाँ भी फोर कम है, इसमें फोर कम करेंगे तो माइनस का इलेवन, फिर फोर कम करोगे तो माइनस का सेवन, फोर कम करोगे तो माइनस का थ्री, फिर उसके बाद में क्या आ जाएगा? प्लस का वन आ जाएगा। तो यहाँ से ये तो सम करोगे तो सारा नेगेटिव आएगा, और जैसे ही प्लस वाली टर्म को ऐड करोगे तो सम बढ़ने लग जाएगा। तो मिनिमम सम कितना आएगा? इन सारी टर्म्स को ऐड करने पे आ जाएगा। इन सारी टर्म्स को ऐड करना है तो ये टर्म्स ऐड कर दो, ये 19 और 11 तो मिलके हो गया 20, और 7 और 23 मिलके कितने हो गया 30, और 15 और ये हो गया 18, और सारा का सारा नेगेटिव में है, 50 और 50 और 18 यानी 78, 68, 18 हो गया, 23 और 7 30, और 19 और 11, 19 और 11 सॉरी 30 ये हो जाएगा, 30 और 30 60 और 78, तो माइनस का 78। उसके बाद में देखो जैसे 1 ऐड हुआ तो ये 77 हो गया, अगला टर्म 5 ऐड होगा तो ये 70 कुछ हो जाएगा। तो मिनिमम पॉसिबल सम कितना आएगा? माइनस का 78। तो 78 कौन से में? इसमें। सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा। अब नेक्स्ट टर्म है इसमें, what is the least value of n such that, ये एक सीरीज है, कौन सी सीरीज है? ये जीपी है। तो जीपी का सम बोल रहा है कि एक्सीड 2000, टू, 2000। जीपी का फॉर्मूला क्या होता है सम का? फर्स्ट टर्म इंटू आर की पावर एन, कॉमन रेशियो की power n, R minus one. यहाँ पे फर्स्ट टर्म कितना है? 1, आर कितना है? 3 की power n minus one upon में, सॉरी टोटल टर्म्स कितने? एन प्लस वन है, तो यहाँ पे एन प्लस वन है, और r minus one, r minus one minus three minus one, ये किससे? 2000 से ज्यादा होना चाहिए। तो यहाँ पे 2000 से मल्टीप्लाई कर दो 2 को, तो ये कितना आ गया? 3 की power n plus one minus one is greater than 4000।
और इससे मल्टीप्लाई वन ऐड करोगे तो ये कितना हो जाएगा, थ्री की power n plus one is greater than four thousand one. अब एन की पावर रखते जाएंगे, एन का वैल्यू वन पुट करोगे, टू पुट करोगे, तो जैसे ही एन की वैल्यू कुछ पुट करोगे आप, तुरंत ये एक्सीड करेगा किससे, फोर थाउजेंड वन से, सॉरी वन। तो एन की वैल्यू ऐसी क्या पुट करें अपन कि ये फोर थाउजेंड से एक्सीड कर जाए, तो वो अपन एन की वैल्यू देखते हैं इसमें क्या पुट करनी चाहिए। फाइव पुट करोगे तो ये हो गया एन की पावर सिक्स, सिक्स मतलब ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर, तो ट्वेंटी सेवन का स्क्वायर कितना हो जाएगा अपने पास में, नाइन फोर फोर फाइव। तो ये तो कुछ थ्री डिजिट का ही नंबर आया। और एक और पावर बढ़ाएंगे अपन, एन की वैल्यू सिक्स पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा, ये सेवन होगा, यानी इस फाइव फिफ्टी फोर को अपने को थ्री से मल्टीप्लाई और करना है, तो थ्री की पावर सेवन हो जाएगा, सॉरी फाइव फिफ्टी नहीं, ये nine two six seven, seven twenty nine को जैसे थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेंटी सेवन सिक्स और टू एट और ये ट्वेंटी वन, यानी टू जीरो एट सेवन आएगा। इसका मतलब अभी भी छोटा है, एन का वैल्यू सिक्स पुट किया था, एन का वैल्यू सेवन जैसे पुट करेंगे, इसको जैसे मल्टीप्लाई किया तो एन का वैल्यू सेवन जैसे ही पुट करेंगे अपन, ये क्या कर जाएगा, इससे एक्सीड कर जाएगा। तो एन का वैल्यू क्या आना चाहिए, सेवन आना चाहिए। कौन सा ऑप्शन सही हो गया, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। तो इसके साथ ही अपने मैथ्स के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन का सेक्शन कंप्लीट होता है। Thank you very much.
Hello student, myself Nilesh Pilania, math faculty CLC Sikar. आज हम TECNO के थर्ड और फोर्थ फेज के मैथ के पेपर का सॉल्यूशन लेते हैं। आओ बेटा, 26 from the given alternative select the word which can not be formed the using the letter of the given word. ये वाला जो वर्ड हमें जो गिवन है, इस वर्ड से पता लगाना है कि कौन सा वर्ड फॉर्म नहीं कर सकता। तो बेसिकली तो लग रहा है कि यू, यू तो इनमें है ही नहीं, फिर भी चेक कर लेते हैं। जैसे D E T E R M I N, ये तो बन रहा है, R E M I N D भी बन रहा है, आर ई टी भी है, आई बी है, एन भी है, ए बी, मतलब option number second is the right answer. From the given alternative select the word which can not be formed the using the letter of the given word. मतलब सेम क्वेश्चन है हमारे पास, तो यहाँ से सी एल आई पी भी बन गया, फिर के हमें यहाँ नहीं दिख रहा तो ऑप्शन नंबर थर्ड है, बट यहाँ से लेते हैं पी यू आर ई दोनों है, बी ए एन ई बी है, तो option number third is the right answer. चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, A is tenth from, A is tenth from, A is tenth from right, A is tenth from right and B is eleventh from left and there are the two person between them. इन दोनों के बीच में दो पर्सन है। Then find the total numbers of person in this class. तो हमारे पास आएगा इलेवन प्लस टू, ये हो गया थर्टीन, थर्टीन और ये है टेन, तो ये आ जाएगा twenty three. Option number fourth is a right answer. If Ram runs less fast than Shyam, जो राम है वो श्याम से कम फास्ट दौड़ता है। And Shyam runs as fast as Lal, जो श्याम है वो रन फास्ट करता है किससे, लाल से, but less fast than Tom, मतलब टॉम से कम, मतलब टॉम ज्यादा दौड़ रहा है। हु रन्स फास्टेस्ट, मतलब Tom. Option number third is the right answer. Six friend A B C D E and F are sitting in a row facing east, मतलब इनका सबका फेस किधर है, ईस्ट। फेस ईस्ट है मतलब ये वाला पोजीशन राइट बनेगा और ये पोजीशन इनका लेफ्ट बनेगा। C is between A and E, C is between A and E हमें दे रखा है। B just to the right of E, मतलब B is just right of E, तो ई यहाँ है तो बी यहाँ होगा। अब ये वाला कंडीशन है तो इसके जस्ट यहाँ तो नहीं होगा, तो ये सी ए यही वाले पोजीशन बनी हमारे पास। But left of D, but left of D, but condition किसके लिए है, ये बी के लिए, तो बी लेफ्ट ऑफ डी है, तो ये वाला कंडीशन बन गया। F is not at the right end of this line, तो हमारे पास टोटल पर्सन थे सिक्स पर्सन थे, जिनमें से थ्री टू फाइव हो गए, तो एफ राइट एंड पे नहीं आएगा, तो एफ यहीं आएगा हमारे पास, और कोई कंडीशन ही नहीं है। Who is at the right end, then our answer is a D, option number first. Five girls are sitting in a bench to be the photographed. Seema is to the left of Rani, जो सीमा है मेरे पास वो लेफ्ट ऑफ रानी है, Rani, and to the right of Bindu, and to the right of Bindu, and किसके लिए है, सीमा, राइट ऑफ बिंदु, तो बिंदु के राइट में हो जाएगी। Mary is to the right of Rani, जो मैरी है वो राइट ऑफ रानी है। Rita is between Rani and Mary, Rita is between Rani and Mary, Rita is between Rani and Mary. Who is sitting immediate right to the Rita, immediate right to the Rita, तो immediate right to the Rita कौन है, Mary. Option number third is the right answer. Six friends are sitting in a circle and are facing center of the circle, मतलब ये सिक्स पर्सन हैं जिनका फेस सेंटर की तरफ है, तो फोर और ये लो सिक्स पर्सन हो गए। Deepa is between Prakash and Pankaj, जो दीपा है, Deepa is between Prakash and Pankaj, ये कंडीशन दी हुई है। Preeti is between Mukesh and Lalit, Preeti की जो कंडीशन बन रही है वो बन रही है मुकेश और ललित के बीच। Prakash and Mukesh are opposite to each other, Prakash and Mukesh are opposite to each other, ये दोनों कंडीशन दी हुई है। तो सबसे पहले मैं प्रकाश को यहाँ बिठा लेता हूँ, प्रकाश यहाँ है तो मुकेश यहाँ होगा। अब हमें क्वेश्चंस इतना ही दिया हुआ तो मतलब राइट और लेफ्ट वाला क्वेश्चन तो इसमें बन नहीं पाएगा, बट अगर क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, who is sitting between Prakash and Preeti, तो सिटिंग बिटवीन की बात हो रही है तो वो सेम ही कंडीशन बनेगी। तो सबसे पहले प्रकाश यहाँ है तो प्रकाश मैं दीपा को यहाँ कंसिडर कर लेता हूँ और पंकज को यहाँ कंसिडर कर लेता हूँ, और फिर मुकेश यहाँ है तो मुकेश है तो प्रीति यहाँ हो जाएगी हमारे पास और ललित यहाँ हो जाएगा। अब मुझे प्रकाश और प्रीति के बीच में पूछ रहे हैं तो प्रकाश और प्रीति के बीच में कौन आएगा, ललित। और अगर इसकी आप सेकंड पॉसिबिलिटी भी कंसिडर करते कि भाई प्रकाश यहाँ था और मुकेश यहाँ है हमारे पास, और प्रकाश से हम लोग दीपा को इधर कंसिडर करते, दीपा यहाँ होता तो पंकज, फिर दीपा यहाँ होती तो फिर पंकज यहीं होता, और फिर हमारे पास मुकेश, प्रीति और ललित वाली कंडीशन बनती, प्रीति और ललित वाली कंडीशन यहाँ बनती। अब अगर इससे भी डिस्कस करता प्रकाश और प्रीति के बीच में कौन, तो प्रकाश और प्रीति के बीच में ललित है, प्रकाश और प्रीति के बीच में ललित है। Then our answer is a fourth option. Okay, There are the two words set of the letter number to the left of the sign which are connected in the same way. The same relationship obtains between the third word set of the letter number and one of the four alternative under it. Find the correct alternatives in each question. तो भाई सीधा सा है कि इसका रिलेशन यहाँ से तो फिर इसका रिलेशन, तो सबसे पहले तो ये दोनों तो अपोजिट हो गए, मतलब इंटरचेंज हो गए, ये भी दोनों इंटरचेंज है और ये दोनों सेम है, मतलब इन दोनों को इंटरचेंज करते हैं, जिसको सेम कर देते हैं फिर तो ये आ जाएगा H G S O T. ऐसा कोई ऑप्शन देखते हैं, H G S O T, option number fourth is a right answer. इन दोनों को इंटरचेंज किया तो एच जी, तो एच जी आ गया, इन दोनों को इंटरचेंज किया तो एस ओ और ये टी आ गया। आई मायोपिया सेम क्वेश्चन है, आई का डिजीज मायोपिया तो टीथ का क्या हो जाएगा, पायरिया। ऑसिस सैंड से तो आइसलैंड किससे हो जाएगा, वाटर से। Which day fall on nineteen October 2000, तो सबसे पहले नाइनटीन्थ अक्टूबर का कोड वन, ईयर हो जाएगा जीरो, सेंचुरी 2000 है, 400 से डिवाइड किया, रिमाइंडर जीरो, जब सेंचुरी में रिमाइंडर जीरो है तो कोड कितना आता है six, numbers of leap year कितना है जीरो सेवन हो गया, तो ये कैंसिल हो गया। अब सेवन को फोर्टीन से डिवाइड किया तो सेवन टू फोर्टीन, रिमाइंडर कितना रहा फाइव, और फाइव का क्या हो जाएगा Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, तो आंसर हो जाएगा Thursday. Option number second is a right answer, क्योंकि संडे फिर मंडे फिर ट्यूसडे फिर वेडनेसडे फिर Thursday. Option number second is the right answer.
Today is Tuesday, which day will be at after 62 days. तो 62 डेज बाद में अगर हमें पूछ रहा है तो 7 से डिवाइड किया और नंबर्स ऑफ वीक में सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो रिमाइंडर कितना रहा और डेज कितने रहे 56 में, मतलब फोर टू सिक्स, मतलब हमें सीधे सीधे बात है कि यहाँ से 6 डेज आगे जाना है। तो अगर when we want to go 6 days ahead तो बेसिकली हम लोग क्या करते हैं कि वन डे बिफोर हो जाते हैं। तो यहाँ से ट्यूसडे से एक दिन पीछे क्या हो जाएगा, Monday. Option number second is the right answer. In the following question select the missing number from the given response. तो यहाँ से आ जाएगा 2 टाइम्स, ये आ जाएगा 3 टाइम्स, तो ये आ जाएगा 4 टाइम्स, 2 टाइम्स, 3 टाइम्स, 4 टाइम्स, ये आ जाएगा 2 टाइम्स और ये आ जाएगा 3 टाइम्स, तो ये आ जाएगा 6 और 96। Option number fourth is the right answer. In the following question select the missing number from the given response. हमें 8, 17 और 13 की अगर मैं बात करूं यहाँ से, तो 8 का डबल किया 16 और ये 17 कितना हो जाएगा 33, इसका डबल किया 24 और इसका हो जाएगा 5, तो ये हो जाएगा 29, तो इसका डबल किया 20 और ये 13 ऐड किया तो ये हो जाएगा 33। Option number fourth is the right answer. Next, the minute hand of a clock overtakes the hour hand at the interval of the 63 minutes of the correct time. How much a day does the clock gain or loss? Basically हमें पता है कि जो क्लॉक का जो आवर, मिनट हैंड है वो आवर हैंड को कितने मिनट के बाद ओवरलैप करता है, 65 फाइव बाई इलेवन मिनट के बाद, और ये 63 मिनट्स में ही कर रहा है, तो मतलब डेफिनेटली लॉस तो नहीं होगा, गेन ही होगा, मतलब वो इतना गेन कर लेता है, तेज चलती है उतनी। अब हमें ये बताना है कि how much, मतलब ये भी तो बताना है ना, तो और इन अ डे मतलब 24 आवर्स में, तो इसके लिए फॉर्मूला क्या रहता है हमारे पास, 65 five by eleven minus time upon time into total time, ये हमारे पास एक फॉर्मूला रहता है इसका। तो सबसे पहले 65 five by eleven, sixty five five by eleven minus time कितना है 63 divided by 63 into total time कितना है 24 आवर्स। इसे मिनट में कन्वर्ट करने के लिए मल्टीप्लाई बाई 60 कर देंगे। अब सबसे पहले अगर मैं इसकी बात करूं तो यहाँ से टू फाइव बाई इलेवन ही तो है ना, ये sixty five five by eleven है, तो इसे अगर मैं 63 लेस किया तो मेरे पास कितना वैल्यू है टू फाइव बाई इलेवन, और टू फाइव बाई इलेवन का मतलब हो जाएगा 22 और ये फाइव ट्वेंटी सेवन बाई इलेवन। तो इसे अगर मैं सोल्व करूँ तो ये वैल्यू आ गई मेरे पास twenty seven by eleven into sixty three into twenty four, इतने आवर्स हो रहे हैं। इसे कैंसिल किया तो 9 से 3 टाइम्स हो गया और 9 से 7 टाइम्स हो गया, तो ये हमारे पास बन गया सबसे पहले seventy two by seventy seven, seventy two by seventy seven hours gain. इसे मल्टीप्लाई किया 60 मिनट्स में कन्वर्ट करने के लिए, तो यहाँ से वैल्यू जो बनकर आएगा वो आ जाएगा 0, सिक्स टू जा ट्वेल्व, रिमाइंडर 1, तो ये आ जाएगा four three divided by seventy seven. अब इसको अगर हम लोग सॉल्व करें, इसे अगर हम लोग सॉल्व करें forty three twenty डिवाइडेड बाय सेवन। तो भाई सीधी सी बात है, सबसे पहले 47 को मैंने 5 से मल्टीप्लाई किया तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, रिमाइंडर थ्री, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव और थ्री थर्टी एट, तो ट्वेल्व में से सेवन, अब ट्वेल्व में से एट फोर, और यहाँ से ही रहा ही नहीं तो ये ज़ीरो। अब सीधी सी बात है, अगर मैं इसे सेवन से मल्टीप्लाई करूं, क्योंकि मेरे पास ये वाला ऑप्शन से देख लेता हूँ ना, एक सेवन है एक सिक्स है, तो अगर मैं सेवन से मल्टीप्लाई करता हूँ इसे सेवेंटी सेवन को, तो सेवेंटी सेवन को सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, रिमाइंडर फोर, फोर्टी नाइन और फोर कितने होते हैं, फोर्टी नाइन और फोर होते हैं फिफ्टी थ्री, तो ये वाले वैल्यू इससे ज़्यादा जा रहा है तो सिक्स टाइम्स होगा, सेवन टू ज़ा फोर्टी टू, रिमाइंडर फोर, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, फोर्टी टू और फोर कितने होते हैं फोर्टी सिक्स, मतलब ये एट, तो एट बाई सेवेंटी सेवन ये वाला वैल्यू आ रहा है, तो ये आ जाएगा fifty six eight by seventy seven minute से गेन कर रहा है, वो कितनी देर में, एक दिन में। Okay, thank you.
Friends, मैं Narendra Kumar, team physics CLC, question 41, class 10, question 41 से फिजिक्स का सेक्शन शुरू होता है, तो शुरू करते हैं बात। First, by which instrument the presence of magnetic field will be detected. और प्रेजेंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है वो डिटेक्ट करते हैं मैग्नेटिक नीडल से। और मैग्नेटिक नीडल है, अगर वहां पर मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है then it will move in the north, means अगर मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है then needle of compass will deflect towards the north pole and in the direction of north pole. तो ये पूछा जाए प्रेजेंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड है तो वो मैग्नेटिक नीडल की हेल्प से डिटेक्ट करते हैं, तो ऑप्शन 4 करेक्ट है। यानी मैग्नेटिक नीडल है it will deflect if field is present and it will deflect along the north pole of magnet या अलोंग द। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी मैग्नेटिक नीडल है वो डिफ्लेक्ट होगी अगर मैग्नेटिक फील्ड प्रेजेंट है, otherwise it will remain undeflected. Next question की बात करें 42, which of the following correctly describe the magnetic field near a long straight wire. तो अगर लॉन्ग स्ट्रेट वायर है, मैग्नेटिक फील्ड नियर इट हमें देखना है कैसा होगा, तो ये होते हैं कुछ कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स एज लाइक तो ये कुछ होते कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। तो magnetic field near a long straight wire, तो इनका जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस का पैटर्न होता है वो होता है concentric circles, and centre of all these concentric circle is single and on the centre of and their centre lies on the wire. तो यहां पर अपने पास ये कह सकते हैं ऑप्शन 4 है वो इस डेफिनेशन के हिसाब से करेक्ट बैठता है। जो लॉन्ग स्ट्रेट वायर की वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड है उ-, उनकी फील्ड लाइंस का पैटर्न होता है कॉन्सेंट्रिक सर्कल और उनका सेंटर होता है वायर पर। ये due to long straight wire magnetic field generate हुई है, बताया था ओरेस्टेड डिस्कवरी का पार्ट है, बट यहां पर मैग्नेटिक फील्ड है उसमें होंगे कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which of the following statement is correct? Magnetic field is a vector quantity, सही है। Strength of electromagnet can be increased by increasing current, बिल्कुल जो मैग्नेटिक फील्ड होता है ऑफ ए इलेक्ट्रोमैग्नेट या ऑफ ए सोलेनोइड, वो फ्लोइंग करंट थ्रू कोयल के होता है directly proportional. Second, magnetic field है वो टर्न डेंसिटी के भी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, या फिर मैं कहूं कि directly proportional to the number of turns per unit length है, उसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। टर्न डेंसिटी एन होता है number of turns per unit length, इसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट टेम्परेरी मैग्नेट है, if we are not, if flow of current is stopped by switch off the circuit और by open circuit, then magnetic field produced by electromagnet will vanished, यानी जीरो हो जाएगा। Fourth, strength of electromagnet is independent of turn density of coil, no. Strength of electromagnet है वो टर्न डेंसिटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो ऑप्शन 4 है वो इनकरेक्ट है और अपने से इनकरेक्ट आंसर ही पूछा है। यानी कि जो टर्न्स है, distance between two turn should be minimum. Turn density maximum means turns of coil are closer to each other. Next question पर मूव करते हैं 44।
Which of these characteristic will help us to recognize a good fuel, यानी अच्छे ईंधन को पहचानना है। फर्स्ट फिजिकल स्टेट मीन्स बात हो रही है कि कोई सॉलिड फ्यूल हो या फिर लिक्विड फ्यूल हो या गैसियस फ्यूल हो, तो इसके ऊपर डिपेंड करेगा। अपने को बेहतर ईंधन है वो डिपेंड नहीं करता वो सॉलिड है, लिक्विड है या गैसियस है, तो इसका कोई रोल नहीं होगा। Second, available in all region, एक फ्यूल है उसकी अवेलेबिलिटी है नहीं है, मेन पर्पज होता है कि कोई फ्यूल है वो बर्न होने पर कितनी अमाउंट ऑफ एनर्जी रिलीज करता है। अगर amount of energy released is high on burning of 1 KG fuel, means calorific value ज्यादा है, तो वो एक अच्छा ईंधन है। Third, cost effective, this may be considered a factor, but cost effective है लेकिन कैलोरिफिक वैल्यू बहुत कम है या वेरी लेस है, then we can't say it, it is a good fuel. So B option अपन देंगे 4, मींस अगर कोई फ्यूल बर्न हो रहा है, ऑन बर्निंग और on combustion it will produce large amount of energy, means having high calorific value, it is a good fuel. Third, cost effectiveness is also a option, but effective fuel और good fuel first priority for a good fuel, अच्छा फ्यूल मतलब कि एनर्जी है वो ऑन कंबशन लार्ज प्रोड्यूस करे, तो ऑप्शन 4 अपने पास करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The power generated in a wind mill, यानी कि कोई विंड मिल है, पवन चक्की है, वो विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करे, उसके लिए फॉरमोस्ट रिक्वायरमेंट होती है विंड स्पीड। ये डिपेंड करती है विंड स्पीड के ऊपर। अगर विंड स्पीड ज्यादा है then turbine wheel will rotate speedily, अगर विंड स्पीड कम है तो it will move slowly और it will rotate slowly, means less amount of electricity will be produce. तो विंड स्पीड है, एक मिनिमम स्पीड होनी चाहिए 12 किलोमीटर पर आवर और नियर बाय ये होता है minimum 12 to 14 kilometre per hour.
ये स्पीड होती है minimum required speed to, minimum required speed to rotate a windmill. और if wind speed is more than 90 kilometre per hour, then if wind speed 90 kilometre per hour से ज्यादा है, it can damage the infrastructure of windmill. So first question, rainy season more air mass hitting the blade. Air mass depend नहीं करता, ये डिपेंड करता एयर मास है वो कितनी वेलोसिटी से हिट कर रहा है। Second, height of the tower के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा। Third, depends on wind speed. Four, planting tall trees, अगर ऊंचे पेड़ पौधे लगा देंगे it will block the wind, तो ये विंड को ब्लॉक करेगा, यानी विंड है वो या तो वहां पहुंचेगी नहीं, और अगर विंड है वो हिट करेगी, it will move it slowly, तो it will adversely affect the production of electricity, तो ये भी इनकरेक्ट है। तो करेक्ट ऑप्शन है कि विंड स्पीड अगर ज्यादा है तो ये हवा के वेग पर निर्भर करेगी, यानी 90 से अबव नहीं हो और 12 से 14 जो रेंज है इससे नीचे भी न हो, तो ये हवा के वेग पर निर्भर करेगी। Next question, kilowatt hour is the unit of, तो किलोवाट आवर होती है यूनिट किलोवाट यानी पावर की, तो ये होती है 1 किलोवाट आवर मीन्स 10 की power 3 kilo into watt and hour, 1 hour means 3600 second, 10 की पावर 3। वाट होता है जूल पर सेकंड इंटू 3600 सेकंड, तो सेकंड और सेकंड ये आपके पास आ जाएगा 36 इंटू 10 की पावर 5 जूल। और ये जूल जो है ये यूनिट होती है एनर्जी की, एंड तो करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा electrical energy. Kilowatt hour is the unit of electrical energy, यानी यूनिट होती है विद्युत ऊर्जा की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं।
देखिए करंट I equal to हम डिफाइन करते हैं I equal to Q by T. Charge होता ऑलवेज क्वांटाइज, तो N E by T means current I equal to N E by time T. Current हमें बोला गया कि 1 एम्पियर करंट इज फ्लोइंग, तो 1 equal to N number of electron into charge on one electron minus 1.6, but here we are considering magnitude 1.6 into 10 to the power minus 19 by time 16 second. तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें तो it will be 16 equal to 1.6 into 10 to the power minus 19 into N. 1.6 into करें तो ये आ जाएगा आपके पास, ये आ जाएगा 16 equal to 1.6 into 10 raise to power minus 19 into N. तो 1.6 से करें तो इट विल बी 10, तो 10 equal to N into 10 to the power minus 19, तो एन आपको मिलेगा 10 बाई 10 की power 19 equal to 10 into 10 की पावर, ऊपर जाएगा तो ये प्लस 19 हो जाएगा। तो आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन मिले 10 की पावर 20, 10 की पावर 20 इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो करेक्ट ऑप्शन है अपने पास option number 3, option 3 is correct. Next question के ऊपर मूव करते हैं। In the following circuit reading of ammeter A, आपसे पूछा है कि एमीटर ए की रीडिंग क्या होगी, मींस हमसे पूछना चाह रहे हैं कि इसमें करंट कितनी फ्लो करेगी, इसमें करंट फ्लो कितनी करेगी। अब देखिए 20 वोल्ट है, दोनों 12 ohm resistance and 4 ohm resistance both are connected in parallel and 20 volt battery is connected in parallel, means 4 ohm resistance के ऊपर जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो कितना है, 20 और यहां भी पोटेंशियल ड्रॉप कितना है 20 वोल्ट। यह रेजिस्टेंस 4 ओम है, potential drop across the ends of a resistor 20 volt. मैं बात करूं बाय ओम्स लॉ, ओम के लॉ से बात करें तो उसके अकॉर्डिंग अपन क्या कहते हैं कि voltage drop across the ends of a resistor is directly proportional to current flowing through it. तो V equal to I R, R जहां पर क्या है रेजिस्टेंस, तो V हमारे पास है 20 वोल्ट, करंट I हमें कैलकुलेट करने, सपोज कर लिया करंट I flow हो रही है, इनटू रेजिस्टेंस R है अपने पास सॉरी 4 ओम, तो रेजिस्टेंस R is 4 ओम। तो यहां से कैलकुलेट करेंगे तो करंट I equal to आएगा 5 एम्पियर, और current I equal to 5 ampere means current flowing through 4 ohm resistance is 5 ampere. तो एमीटर मेजर करता है करंट, तो ऑप्शन 1 है वो करेक्ट आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं 49, magnification produced by a rear view mirror. देखिए किसी भी व्हीकल के अंदर जो रियर व्यू मिरर होता है वो होता है convex mirror. Rear view mirror होता है कॉन्वेक्स मिरर, और एक जो कॉन्वेक्स मिरर है वो always convex mirror always produce करता है virtual erect and diminished image. एक व्हीकल में जो रियर व्यू मिरर होता है वो होता है कॉन्वेक्स मिरर, और convex mirror always virtual erect और डिमिनिश्ड इमेज प्रोड्यूस करता है। जहां बात करूं मैं डिमिनिश्ड इमेज का मतलब होता है कि size of image is smaller than the size of object, और यानी साइज ऑफ इमेज है वो साइज ऑफ ऑब्जेक्ट से स्मॉल होगी। और जहां बात करें मैग्निफिकेशन एम, ये क्या होता है? Size of image by size of object, means size of image है वो कम है, साइज ऑफ ऑब्जेक्ट ज्यादा। और दूसरा वर्चुअल यानी मैग्निफिकेशन होगा always positive, and second magnification होगा less than one, because size of image है वो स्मॉल है साइज ऑफ ऑब्जेक्ट से। तो size of image H I by size of object, तो यहां से करें तो एम पॉजिटिव होगा एंड लेस देन वन, तो यहां पर मैग्निफिकेशन प्रोड्यूस्ड बाय होगा इज लेस देन वन, और ये ऑलवेज लेस देन वन होगा। ये डिपेंड नहीं करेगा कि ऑब्जेक्ट है वो मिरर से कितनी डिस्टेंस के ऊपर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर मूव करते हैं। Question number 50, at what distance from a concave mirror of focal length 20 centimetre. Concave mirror है तो कॉनकेव मिरर की focal length 20, mirror concave mirror की फोकल लेंथ है तो क्या होगी? Negative minus 20। Second, an image of double the size of object. Image है वो ऑब्जेक्ट की साइज से डबल है, तो कॉनकेव मिरर है वो रियल भी इमेज बनाता है और वर्चुअल भी। मींस एम हो सकता है कि एम अगर प्लस टू है, पहले मैं बात कर लेता हूं फर्स्ट केस में कि m equal to plus two, और प्लस टू यानी कि वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनाएगा, वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज बनेगी, और वर्चुअल एंड इरेक्ट बनेगी यानी कि इमेज है वो कॉनकेव मिरर के बिहाइंड बनेगी। तो इसमें v तो अपने पास आएगा पॉजिटिव एंड u हम जानते हैं पहले से ही होगा नेगेटिव। तो magnification m equal, magnification m equal to क्या होता है मिरर के केस में minus of v by u। तो m हमने लिया plus two equal to minus v by u, तो u क्या होगा माइनस, तो v अपने पास क्या आ जाएगा तो यहां से अपने को मिला v equal to two u। अब हम अप्लाई करते हैं मिरर फॉर्मूला। मिरर फॉर्मूला यानी one by v plus one by u equal to one by f। V है पॉजिटिव होगा and v equal to two u plus u will be negative equal to and f है माइनस ट्वेंटी। अगर यहां से अपन कैलकुलेट करें कि u की वैल्यू कितनी आएगी, तो यहां से u अपने पास आएगा टेन सेंटीमीटर। लेकिन यहां अपन ने सिर्फ बात की है केस वन की। अब केस टू में अगर बात करें सेकंड में कि जब मैग्निफिकेशन माइनस लिया जाए, सपोज कर लेते कि इमेज है, सपोज सेकंड केस में कि मैग्निफिकेशन है माइनस टू और magnification minus two means image है वो रियल एंड इन्वर्टेड, तो ये बनेगी तो रियल और इन्वर्टेड इमेज, और रियल और इन्वर्टेड इमेज है means image will form in front of the mirror, this means v will be negative और u already negative होगा ही। अगर मैं बात करूं m m equal to होता है minus of v by u in case of lens, और m क्या है यहां पर minus two equal to minus v भी नेगेटिव u भी नेगेटिव, तो यहां पर पुट करें m equal to minus two equal to minus v negative u भी नेगेटिव, तो माइनस से माइनस माइनस से माइनस, यहां से अगर किया जाए तो अपने पास आएगा v equal to two u, v will be double of u। तो बाय ले बात करें by mirror formula, One by V plus one by U equal to one by F. V कितना है? नेगेटिव होगा in front of the mirror, means minus two U plus U भी नेगेटिव, और फोकल लेंथ एक कॉन्केव मिरर की नेगेटिव होती ही है। अगर यहां से सोल्व करें इसको, अगर हम नेगेटिव दोनों तरफ है, यहां से इसको सोल्व करें तो u की वैल्यू अपने पास आती है 30 सेंटीमीटर। तो अपने पास यहां से u की दो वैल्यू आई, एक तो है u equal to ten centimetre और सेकंड है u equal to thirty centimetre. यानी कि अगर हम मानकर चले कि मैग्निफिकेशन प्लस टू यानी वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज है, तो object is placed at ten centimetre from the mirror. And अगर हम अज्यूम करें कि रियल और इन्वर्टेड इमेज बन रही है तो object is placed at thirty centimetre from the mirror. तो यहां पर ऑप्शन आएगा 50 में 1, तो ऑप्शन इन 50 विल बी 1, यानी कि बोथ पॉसिबिलिटीज हैं। तो ऑप्शन 1 अपने पास करेक्ट आएगा कि या तो 10 सेंटीमीटर पर या फिर 30 सेंटीमीटर पर। नेक्स्ट, तो स्टूडेंट्स फिजिक्स सेक्शन को हम कंप्लीट कर चुके हैं। I have, I hope all of you have done paper very well. Thank you.
हाँ जी, TECNO केमिस्ट्री का सॉल्यूशन टेंथ क्लास। देखो पहला क्वेश्चन है 51 नंबर से शुरू है, 51 नंबर पहला क्वेश्चन, सॉरी 51 नंबर, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है 51 नंबर। देखो the name of the compound C H three C H two C H O, क्या कंपाउंड दिया है C H three C H two C double bond O और एच। तो कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? ये फंक्शनल ग्रुप है एल्डिहाइड। क्या है? एल्डिहाइड। फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? एल्डिहाइड। अब देखो एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप के लिए कार्बन कितने हैं? कार्बन है तीन, तीन कार्बन, तीन कार्बन के लिए क्या नाम आता है? प्रोप। प्रोप देखो एक इसमें है, एक इसमें है, इसमें नहीं है और इसमें नहीं है, तो आंसर थर्ड और फोर्थ तो वैसे ही रॉन्ग हो गया। अब आपको पता है एल्डिहाइड का जो सफिक्स होता है वो होता है एल।
अब देख लो एल किसमें है, तो देखो प्रोपेनल, एल यहाँ रहा, सब में सिंगल बॉन्ड है, कार्बन कार्बन के बीच में क्या है, सिंगल बॉन्ड, इसलिए क्या आ रहा है एन, और फिर क्या आ जाएगा एल, तो propanal, option number first. IUPAC नाम पूछा था एल्डिहाइड का, जिसका नाम क्या है, प्रोपेनल। ठीक, question number second, which of the following is the correct representation, क्या बोला है, correct representation of electron dot structure. कौन सी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर नाइट्रोजन की है जो सही है, नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर जो कौन सी सही है। अब देखो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर हम कैसे देखते हैं, आपको पता है नाइट्रोजन है जिसकी वैलेंस सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, फाइव। कितना इलेक्ट्रॉन है, फाइव, एक, ये फाइव इलेक्ट्रॉन। ठीक है, आपको पता है नाइट्रोजन की वैलेंस सेल में पाँच इलेक्ट्रॉन है और नाइट्रोजन को अपना ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए नाइट्रोजन को कितने इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायरमेंट है, तो नाइट्रोजन अगर अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना चाहे तो नाइट्रोजन को तीन इलेक्ट्रॉन्स की रिक्वायर्ड और पड़ेगी। अगर तीन इलेक्ट्रॉन नाइट्रोजन लेना चाहे तो N2 कैसे बॉन्ड का फॉर्मेशन करे, तो आपको यदि हम देख बताएँ, अगर नाइट्रोजन के पास पाँच इलेक्ट्रॉन ये हैं तो नाइट्रोजन इस नाइट्रोजन के तीन इलेक्ट्रॉन से शेयरिंग कर लेगा। कितने इलेक्ट्रॉन हो गए नाइट्रोजन के, एट इलेक्ट्रॉन हो गए। और ये नाइट्रोजन अगर अपने इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो इस नाइट्रोजन से भी इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो नाइट्रोजन क्या करता है, तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स की शेयरिंग करता है। तो देखो इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में हम आपको देख बताएँ तो क्या है, ये नाइट्रोजन के दो इलेक्ट्रॉन और ये नाइट्रोजन के तीन इलेक्ट्रॉन इस नाइट्रोजन की तरफ होनी चाहिए, क्योंकि तीनों इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग किसके साथ की है, इस नाइट्रोजन के साथ की है। ये देखो दो इलेक्ट्रॉन और ये तीन इलेक्ट्रॉन किसकी तरफ होने चाहिए, इसकी तरफ। ये है नाइट्रोजन की इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। अब आप देख लो ऐसा ऑप्शन अपने को फोर ऑप्शन दिखाई दे रहा है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया, फोर। चलो next, chlorine react with saturated hydrocarbon at room temperature. संतृप्त हाइड्रोकार्बन जब क्लोरीन के कमरे के ताप पर अभिक्रिया करती हैं तो देखो नीचे ऑप्शंस दिए हुए हैं, देखो C H three, C H three ethane है, अगर इसकी रिएक्शन हम करवाते हैं सी एल टू के साथ तो सनलाइट प्रेजेंट होनी चाहिए। क्या होना चाहिए, सनलाइट प्रेजेंट। सनलाइट प्रेजेंट होगी तो बनेगा C H three C H two, ये सी एल और बाहर निकल जाएगा एच सी एल। तो देखो एब्सेंस ऑफ लाइट सनलाइट गलत बात, प्रेजेंस ऑफ सनलाइट, ये देखो राइट आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। चलो next, Ethanol react with sodium and form the product. Ethanol है वो किससे रिएक्ट कर रहा है? सोडियम। तो कौन से दो प्रोडक्ट बनाएगा? देखो एथेनॉल है, सोडियम, एथेनॉल सोडियम से विक्रिया करके कौन से उत्पाद का फॉर्मेशन करेगा अपने को वो बताना है। तो देखो कैसे बताएंगे, इधर देखो, जब हम C H three C H two O H हम करते हैं, इसकी रिएक्शन अगर हम सोडियम के साथ करवाना चाहें, रिएक्शन किसके साथ करवाना चाहें? सोडियम के साथ। देखो सोडियम क्या करेगा, एसिडिक हाइड्रोजन का रिप्लेसमेंट कर देगा। अब एसिडिक हाइड्रोजन कौन सी होती है, आप हमेशा याद रखना, एसिडिक हाइड्रोजन वो हाइड्रोजन होती हैं जो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ कनेक्ट हो। अगर कोई हाइड्रोजन मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ जुड़ी हुई है तो वो एसिडिक हाइड्रोजन होगी। अब देखो यहां ऑक्सीजन के साथ हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है और यहां कार्बन के साथ भी तो हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं ना, कार्बन के साथ तो तीन तीन हाइड्रोजन जुड़े हुए हैं। तो आप कैसे पता करोगे दोनों में से एसिडिक हाइड्रोजन कौन सा है? तो आप इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चेक करो कार्बन की और ऑक्सीजन की, पता लगाओ जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होगी वो ही ज्यादा एसिडिक हाइड्रोजन शो करवाएगा। इलेक्ट्रोनेगेटिव आपको पता है किसकी ज्यादा होती है, ऑक्सीजन की। तो एसिडिक हाइड्रोजन भी जो ऑक्सीजन के साथ जुड़ा हुआ है अपना वो होगा। तो एसिडिक हाइड्रोजन कौन सा है, ये हाइड्रोजन। तो देखो ये हाइड्रोजन होता है एसिडिक हाइड्रोजन। सोडियम आएगा यहां जुड़ेगा और इसको यहां से रिप्लेस कर देगा, तो प्रोडक्ट क्या बनेगा, C H three C H two O N A, और क्या बनेगा, एच टू गैस। कितना मोल, आधा मोल। ठीक है, इधर देखो इसका नाम होता है सोडियम एथोक्साइड, सोडियम और ये है हाइड्रोजन। देख लो प्रोडक्ट, दो प्रोडक्ट, एक तो सोडियम हाइड्रोक्साइड और एक हाइड्रोजन। देख लो सोडियम एथेनोएट गलत बात, सोडियम एथेनोएट गलत बात, सोडियम एथोक्साइड सही बात, सोडियम एथोक्साइड सही बात, परंतु यहां ऑक्सीजन है, अपने पास ऑक्सीजन नहीं मिल रहा है, लास्ट में हाइड्रोजन मिल रहा है, तो ऑप्शन कौन सा सही हो गया, third answer is right answer. चलो नेक्स्ट, Match the column, column match करवाएं भैया। फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम को आपको मैच करना है, तो कैसे करेंगे? देखो कॉलम मैच, सबसे पहले है एल्काइन। आपको पता है कि एल्काइन का formula C N H two N minus two होता है। कहां पर है भैया ऐसा फॉर्मूला? ये रहा। पी में कौन सा हो जाएगा? सेकंड। तो देखो पी में फर्स्ट गलत हो गया, पी में फोर्थ गलत हो गया, पी में सेकंड सही है और पी में सेकंड सही है। तो पहला और तीसरा आंसर तो कट गया। चलो एल्कोहल छोड़ो, एल्कोहल नहीं देखना एक बार। आप देखो एल्कीन, एल्कीन, एल्कीन का आपको पता है C N H two N होता है एल्कीन का फॉर्मूला। देख लो C N H two N, S में कौन सा है? थर्ड। मैच करो, एस में थर्ड कौन सा है? ये रहा एस में थर्ड। तो ऑप्शन अपना कौन सा सही हो गया? सेकेंड। समझ गए बात? एल्कोहल का अगर आप बहुत देखना चाहो तो एल्कोहल का ये फॉर्मूला होता है, और एल्किल हैलाइड का फॉर्मूला जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N plus one X. ठीक है, तो अपना आंसर कौन सा हो गया? Second is right answer. समझ गए? चलो next question, combination of phosphorus and oxygen. Phosphorus और ऑक्सीजन का संयुग्मन एक एग्जांपल है। किसका एग्जांपल है? अपने पास चार ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑक्सीडेशन दिया है, दूसरा रिडक्शन दिया है, तीसरा बोथ एक वन एंड टू दिया है, और चौथा क्या दिया है? डीकंपोजिशन। ऑक्सीकरण का एग्जांपल दिया है, अपचयन का दिया है, दोनों हो सकते हैं, और क्या हो सकता है? अपघटन हो सकता है। चलो देखते हैं। आपको पता है कि P4 जब O2 के साथ रिएक्शन करता है तो प्रोडक्ट बनता है P2O5। Product क्या बनेगा? P2O5। आप देखो फास्फोरस यहां अपनी जीरो ऑक्सीकरण अवस्था में, ऑक्सीजन यहां शून्य ऑक्सीडेशन नंबर में है। यहां जब हम बात करते हैं फास्फोरस की तो फास्फोरस है प्लस फाइव ऑक्सीडेशन नंबर में, ऑक्सीजन यहां है माइनस टू ऑक्सीडेशन नंबर में। ठीक है, अब देखो जब हम ऑक्सीडेशन रिडक्शन की बात करते हैं तो हम जनरली क्या बोलते हैं, अगर ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रहा है तो वो प्रोसेस होगी ऑक्सीडेशन की प्रोसेस। देखो फास्फोरस जीरो से कहां जा रहा है? प्लस फाइव में जा रहा है। इसका मतलब ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो रहा है? इंक्रीज हो रहा है। ऑक्सीडेशन नंबर इंक्रीज हो रहा है तो कौन सी प्रोसेस हो गई? ऑक्सीडेशन की प्रोसेस हो गई। ठीक है, उसके बाद देखते हैं ऑक्सीजन के बारे में। ऑक्सीजन यहां जीरो है ऑक्सीडेशन नंबर, ऑक्सीजन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना है? जीरो। ऑक्सीजन देखो जीरो ऑक्सीडेशन नंबर से कहां जा रही है? माइनस टू में जा रही है। इसका मतलब यहां पर ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है। जब ऑक्सीडेशन नंबर डिक्रीज हो रहा है तो हम क्या बोलते हैं? ये रिडक्शन हो रहा है।
क्या हो गया? रिडक्शन। तो देखो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों हो रहे हैं। कब? जब फॉस्फोरस और ऑक्सीजन आपस में कॉम्बिनेशन करते हैं तो दोनों प्रोसेस होती हैं, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन। तो अपना आंसर कौन सा है? थर्ड इज राइट आंसर। ठीक है, चलो next question, the sign of reversible reaction. बड़ा आसान क्वेश्चन है, उत्क्रमणीय अभिक्रिया का चिन्ह। उत्क्रमणीय रिएक्शन, रिवर्सिबल रिएक्शन वो रिएक्शन होती है जो इस तरफ से इस तरफ चली जाए और वापस इस तरफ आ जाए। मतलब प्रोडक्ट और रिएक्टेंट के बीच में देखें तो रिएक्टेंट किस में चेंज हो जाना चाहिए? प्रोडक्ट में, और प्रोडक्ट वापस किस में चेंज हो जाना चाहिए? रिएक्टेंट में चेंज हो जाना चाहिए। तो ऐसी प्रोसेस होती है रिवर्सिबल प्रोसेस, और जिनके लिए साइन क्या दिया जाता है, ये रिएक्टेंट है और ये प्रोडक्ट है। अगर रिएक्टेंट प्रोडक्ट में चेंज हो रहा है तो ये रहा, और प्रोडक्ट वापस रिएक्टेंट में आ रहा है तो ये रहा। तो ये है रिवर्सिबल रिएक्शन का साइन। तो ऐसा ऑप्शन अपने को फर्स्ट में दिखाई दे रहा है। आगे चलो next question, in endothermic reaction, एक उष्माशोषी अभिक्रिया है, वो क्या करती है? एंडोथर्मिक रिएक्शन आपको पता है एनर्जी एब्जॉर्ब करती है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन होती है जो एनर्जी रिलीज करती है। अब अगला बात कर रहा है किसकी? एंडोथर्मिक रिएक्शन की बात कर रहा है। तो एंडोथर्मिक रिएक्शन देख लो, हीट कहां एब्जॉर्ब हो रही है या कहां रिलीज हो रही है। सबसे पहले देखो एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होगा, हीट एब्जॉर्ब होगी। एक्सोथर्मिक रिएक्शन हीट रिलीज होगी। अब देख लो कहां हीट कहां हो रही है, एब्जॉर्ब, तो हीट एब्जॉर्ब यहां हो रही है। तो आंसर कौन सा हो गया अपना, सेकंड। चलो next question, which is reducing agent. अगला बोल रहा है रिड्यूसिंग एजेंट, अपचायक अभिकर्मक कौन सा है? तो देखो रिड्यूसिंग एजेंट की हम बात करते हैं तो ऑप्शन अपना जा रहा है फोर्थ। क्यों जा रहा है? P double bond O, O H, H और एच, यहां से दोनों हाइड्रोजन निकलकर रिडक्शन कर सकते हैं, इसीलिए ये क्या है, एक रिड्यूसिंग एजेंट है। ठीक है, question number next, which gas is evolve when acid react with metal. अगर मेटल एसिड के साथ रिएक्शन करती है तो कौन सी गैस इवॉल्व होती है? कोई भी देख लो, कोई भी मेटल अगर हम बात करते हैं, अगर मेटल मोर रिएक्टिव मेटल अगर एसिड के साथ रिएक्शन करे तो रिएक्शन करते ही H2 गैस रिलीज होती है। समझ गई बात? मेटल क्या होनी चाहिए? मोर रिएक्टिव मेटल होनी चाहिए। रिएक्टिव मेटल जनरली हम ये बोल देते हैं कि अगर मेटल एसिड के साथ रिएक्शन करती है तो कौन सी गैस इवोल्व होगी? हाइड्रोजन गैस इवोल्व होती है। परंतु ये बात सही कब है? मेटल कैसी होनी चाहिए? मोर रिएक्टिव मेटल होनी चाहिए। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में अपनी मेटल्स जो है मोर रिएक्टिव मेटल्स होनी चाहिए। Question number next,
Hello students, myself Nikita Sabu, biology faculty team CLC। आज हम CLC TECNO के बायोलॉजी के पोर्शन का सॉल्यूशन करेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 61। चलिए, the xylem is responsible for, xylem होता है वेस्कुलर टिश्यू है, जाइलम होता है फ्लोएम होता है। आपसे पूछा गया है जाइलम किस चीज के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो जाइलम जो होता है वो वाटर को ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर जो है करेक्ट आंसर है, तो option number second is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which portion of the human respiratory system is also called as voice box? ठीक है, आपको पता है किसको बोला जाता है वॉइस बॉक्स, लैरिंग्स। तो option number first is correct. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम मूव करते हैं। Which of the following statement is incorrect about lymph? तो चलिए इन सारे स्टेटमेंट्स को हम पढ़ेंगे, फिर हम फाइंड आउट करते हैं कि इनमें से कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Lymph is a red coloured fluid contains proteins, ये जो है ये गलत स्टेटमेंट है। लिम्फ जो है वो कलरलेस होता है, रेड कलर का बिल्कुल नहीं होता है, तो ये गलत स्टेटमेंट है। It is also called as tissue fluid, बिल्कुल सही बात। Which leaks out through capillaries into spaces between tissues, ये सही बात है एकदम। It contains lymphocytes, lymph के अंदर लिम्फोसाइट्स प्रेजेंट होती है बहुत ज्यादा, ठीक है। It which are responsible for immunity, yes it is correct. Lymphocytes immunity provide करती है, बिल्कुल सही बात है। लिम्फ में प्रेजेंट होती है। Lymph is an important carrier, yes, ये टिश्यू फ्लूइड है ना, ये कैरी करता है न्यूट्रिएंट्स को। डाइजेस्टेड फैट्स, डाइजेस्टेड फैट्स जो है वो लिम्फेटिक कैपिलरीज ही सबसे पहले जो है वो अब्सॉर्ब करती है, तो ये भी करेक्ट ऑप्शन हो गया। इसका मतलब हमारे पास रॉन्ग ऑप्शन ओनली क्या हुआ, ए। A is wrong option. तो हम यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर वन में दिया हुआ है ओनली ए, तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Which part of hindbrain controls involuntary actions like blood pressure, salivation and vomiting? ये आपका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन से क्वेश्चन है। वहां पर ये क्लियरली लिखा हुआ है कि blood pressure, salivation and vomiting को कंट्रोल करता है मेडुला ऑब्लोंगेटा, जो आपके इनवॉलेंट्री एक्शंस हैं इनको कौन कंट्रोल करता है, मेडुला ऑब्लोंगेटा। तो आपका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर थ्री। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। The axon transmit nerve impulse, ठीक है, the axon transmit nerve impulse away from a cell body, ये आपसे पूछा गया है। ये देखिए आपको यहाँ पे देखिए दो न्यूरॉन्स बनी हुई हैं, ये क्या है, ये डेंड्राइट्स हैं, ओके, ये डेंड्राइट्स, ठीक है, ये एक्सॉन है, ये एक्सोनल एंड है, ये भी क्या है, ये मान लो ये यहाँ पर दूसरी एक्सॉन है, इस तरीके से ऐसे, और ये जो बीच में क्रिएट हुआ है यही तो सिनेप्स है। अच्छा, अब आपसे ये बोला गया है कि एक्सॉन अगर सिग्नल को ट्रांसमिट कराए तो कैसे लेके जाएगा, तो आपको पता है हमेशा सिग्नल ऐसे वन डायरेक्शन जाता है, ठीक है, हमेशा सिग्नल कैसे जाता है, इस तरीके से जाता है वन डायरेक्शन, तो अवे फ्रॉम सेल बॉडी हुआ एंड टुवर्ड्स सिनेप्स हुआ, ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो गया away from a cell body to synapse, इस तरीके से डायरेक्शन ऑफ सिग्नल होती है, ठीक है, तो option number first is correct. Next question पर मूव करते हैं।
Vegetative propagation refers to formation of new plants from vegetative part से। वेजिटेटिव प्रोपागेशन किसके थ्रू होता है? वेजिटेटिव पार्ट से होता है। प्लांट के जो वेजिटेटिव पार्ट्स हैं वो क्या करते हैं, प्रोपागेट अगर करते हैं तो ये वेजिटेटिव प्रोपागेशन है। तो इसमें वेजिटेटिव पार्ट्स को आप सिर्फ देखिए, स्टेम, रूट एंड लीव्स, ये करेक्ट ऑप्शन हो गया। जैसे फ्लावर है ये तो रिप्रोडक्टिव पार्ट हो गया, तो स्टेम, रूट एंड लीव्स ये करेक्ट ऑप्शन हमारा सेट हो गया, ऑप्शन नंबर सेकंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। In a typical complete bisexual flower, the arrangement of flo-, floral rolls on the thalamus from the innermost, ये, ये आपको ध्यान रखना था, innermost to the outermost। अपन को पता है कि इस प्लांट जो फ्लावर है अपना, है ना, उसमें अगर एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है यानी कि उसमें कार्पल्स भी हैं यानी पिस्टल भी है और उसमें स्टेमन भी है एंड कोरोला एंड कैलिक्स तो होंगे ही, ठीक है। कंप्लीट फ्लावर की अगर अपन बात करते हैं तो अपन ये बोलते हैं कि जो ग्रुप है, ठीक है, जो रोल है एक पूरा किसका, पिस्टल का, अपन ने ये पढ़ा है, ठीक है। अगर पिस्टल का रोल की अगर अपन बात करते हैं तो अपन इसको बोलते हैं गाइनोइशियम, ठीक है, इसको अपन क्या बोलेंगे, गाइनोइशियम। वहीं अगर अपन स्टेमन्स के ग्रुप की अगर अपन बात करते हैं तो उसे अपन बोलेंगे एंड्रोइशियम, ये आपको पता है, ठीक है। और अगर अपन पेटल्स के ग्रुप की बात करते हैं या फिर अगर अपन सेपल्स के ग्रुप की बात करते हैं, ठीक है, पेटल्स एंड सेपल्स के ग्रुप की अगर अब, अब अगर आप बात करते हो तो ये क्या है, ये है कोरोला और ये क्या है, ये है कैलिक्स, ठीक है। ये क्या है, ये है आपका कैलिक्स, ठीक है। तो ये देखिए आपसे बोला है इनर टू आउट, तो ये इनर टू आउट ही है, ठीक है। ये बाइसेक्सुअल फ्लावर क्या है, ये इनर टू आउट चल रहा है, ठीक है, अंदर से लेकर बाहर से आपसे पूछा है तो इनर टू आउट ये होगा गाइनोशियम, देखो गाइनोशियम, उसके बाद एंड्रोशियम, उसके बाद कोरोला और उसके बाद कैलिक्स। ये लीजिए आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ क्या हो गया, करेक्ट हो गया। बाकी सारे ऑप्शन जो है वो मिसमैच किए हुए दिए हैं, तो यहाँ पर आपका ये वाला ऑप्शन करेक्ट हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं, question number 68। Offsprings formed as a result of sexual reproduction exhibit more variation because sexual reproduction में जो offsprings बनती है उनमें variations आते हैं, ऐसा क्यों होता है? Sexual reproduction is a lengthy process, ऐसा कुछ नहीं है। Genetic material comes from two parents from, uh, of the same species, यही तो बात है, ये बाई पेरेंटल प्रोसेस है, है ना। बाई पेरेंटल प्रोसेस है, इसका मतलब दो पेरेंट्स से, अ, अ, जो जेनेटिक मटेरियल है वो डिफरेंट होगा ना, तो वो डिफरेंट का एक न्यू कॉम्बिनेशन बनेगा, इसलिए वेरिएशंस आएँगे। तो यहाँ पर comes from two parents of the, हाँ ये बात है कि भाई सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में सेम इस स्पीशीज होती है और उनका डिफरेंट पेरेंट्स होते हैं, टू पेरेंट्स, अ, जो कि सेम स्पीशीज से बिलोंग करते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट हो गया। देखिए come from two parents of different species, no, ठीक है, and genetic material many parents नहीं, तो ये ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ पर करेक्ट हो गया। नेक्स्ट चलिए बेटा, तो अब हम देखते हैं question number 69। Starting from the inner most part the correct sequence of parts in an ovule are. आपको एक ओव्यूल देखना है तो देखिए आप, जैसे मैंने मान लीजिए ये एक ओव्यूल की जो है स्ट्रक्चर बना ली आपके सामने, ठीक है, तो यहाँ पे एक तरीके से हम एक रफली डायग्राम सा क्रिएट कर रहे हैं। ठीक है, देखिए इसके अंदर ये क्या होते हैं, ये आउटर इंटेग्यूमेंट है, ये इनर इंटेग्यूमेंट है, और ये क्या है, ये आपका एम्ब्रियो सैक प्रेजेंट है। एम्ब्रियो सैक क्या होता है, seven celled eight nucleate structure होता है। इस तरीके से इसमें स्ट्रक्चर्स जो है वो प्रेजेंट है। ठीक है, ये देखो, और सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है, सेंट्रल सेल पोलर न्यूक्लियाई। तो यहाँ पर ये बात अपनी हो गई। अब अपन से ये बोला, और ये जो ये यहाँ पर जो सेल्यूलर मास प्रेजेंट है ना, ये न्यूसेलस है। ये क्या है, ये पूरा ये न्यूसेलस है। अब आपसे बोला है इनर टू आउट में हम, हमें बताओ कि एक ओव्यूल के पार्ट्स कैसे हैं। तो देखिए ये जो सेल है यही तो है एग। ठीक है, एग किसके अंदर प्रेजेंट है, एग प्रेजेंट है एम्ब्रियो सैक के अंदर। ये बात सही है, एग किसके अंदर प्रेजेंट है, एम्ब्रियो सैक के अंदर। एम्ब्रियो सैक किसके अंदर प्रेजेंट है, ये न्यूसेलस के अंदर प्रेजेंट है। और न्यूसेलस पूरा किससे कवर है, इंटेग्यूमेंट्स। ये क्या है, ये है आपके इंटेग्यूमेंट्स। तो ये पूरा किससे कवर है, ये है इंटेग्यूमेंट से कवर। तो आपसे इनर से आउट पूछा है, ये है आपका इनर टू आउट सीक्वेंस। तो आप इसको चेक करेंगे, देखिए एग, एग के बाद है एम्ब्रियो सैक, एम्ब्रियो सैक के बाद है न्यूसेलस, और न्यूसेलस के बाद इंटेग्यूमेंट। तो ये अपना ऑप्शन नंबर सेकंड जो है ये करेक्ट यहाँ पर सेट हो गया। बाकी सारे ऑप्शंस जो है वो मिसमैच आपको किए हुए दिए हुए हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, एग, एग किसके अंदर प्रेजेंट है, एम्ब्रियो सैक के अंदर, फिर न्यूसेलस और फिर इंटेग्यूमेंट। ये आपका करेक्ट ऑप्शन सेट हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं। Two pea plants, one with round yellow seed and another with wrinkled green seed, produce F1 progeny that have round yellow seed, और इसका जीनोटाइप आपको दिया हुआ है R small r capital Y small y. When F1 plants are selfed, the F2 progeny will have new combination of characters. Choose a new combinations from the following. Actually देखिए आपने क्या किया, पहले आपने आर आर वाई वाई इसका क्रॉस कराया है small r small r small y small. तो यहाँ पर जो प्रोजेनी बनेगी ये तो यही होगी, ठीक है, इसका जीनोटाइप यही होगा। अब इसको जब हमने सेल्फ कराया, ठीक है, जब हमने इसको सेल्फ कराया तो हमको ये पता है जब हम इसको सेल्फ करवाएंगे, अब आपसे ये पूछा है कि <clears throat> यहाँ पर न्यू कॉम्बिनेशंस कितने बनेंगे। यहाँ पर न्यू कॉम्बिनेशंस जब इसका रिजल्ट आएगा तो इसके न्यू कॉम्बिनेशन ऐसा जीनोटाइप या ऐसा सॉरी ऐसा फिनोटाइप, फिनोटाइप्स यहाँ पे दिए हुए हैं ना आपको, ठीक है, ऐसे कौन से न्यू फिनोटाइप्स आपको मिले जो आपको कभी नहीं देखने के लिए मिले थे, जो ना तो आपको पेरेंटल जनरेशन में दिखे थे ना तो आपको एफ वन में दिखे थे। यहाँ पर जब एफ टू आएगी, एफ वन से क्या आएगी, एफ टू, उस टाइम पर आपको ऐसे क्या न्यू कॉम्बिनेशन कौन से देखने को मिले जो आपको नहीं मिले थे पहले। तो देखिए इसको जब हम, जब हम इसको करते हैं तब हम इसको, हमको 16 जो है वो <clears throat> ऑफ स्प्रिंग्स हमको मिलती है, जिसमें हमको nine is to three is to three is to one के रेशियो में हमको चीजें मिलती हैं, ठीक है। तो जो दो नए कॉम्बिनेशन उस वक्त बनते हैं, देखिए राउंड येलो तो हमारे पास हमको पहले भी दिखा था और रिंकल्ड ग्रीन हमारी पेरेंटल जनरेशन ये तो थी सही है ना, एफ वन भी राउंड येलो ही था। न्यू कॉम्बिनेशन जो आता है वो आता है round green and wrinkled yellow. ये इस टाइप का फिनोटाइप हमको देखने के लिए पहली बार मिला है, round green and wrinkled येलो, ये दोनों जो है ये सेकंड एंड फोर्थ। अब ये दोनों किस ऑप्शन में सेट हो रहा है वो आप देखेंगे, सेकंड एंड फोर्थ, तो ये आपका हो गया करेक्ट ऑप्शन, ऑप्शन नंबर 3। देखिए राउंड येलो ये देखो ये रहा, रिंकल ग्रीन ये देखो ये रहा, तो इनकी तो बात अपन करेंगे ही ना, अपन से न्यू कॉम्बिनेशन बोला है, तो ये देखो राउंड ग्रीन रिंकल्ड येलो, ये अपन को पहली बार मिला है, तो ये अपना ऑप्शन नंबर हो गया correct, option number 3। Thank you.